हेलो हेवरीवन आज हमारा जेनेटेक इंजिनेरिंग का अगेइं एक लेक्चर है और बहुत छोटा लेक्चर रहें और इसमें हम पढ़ेंगे टैक्नीक कि औफ रिकॉंबिनेंट डियेने कि हम रिकॉंबिनेंट डियेने कैसे बनाते हैं अच्छा एक मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि जब भी आपी लेक्चर या वीडियो देखे होगे तो इससे पहले एक लेक्चर है जिसमें हमने जैनेटिक इंजिनियरिंगे टूल्स के बारे में अब देखेगा और फिर इसको देखेगा तभी आपको समझ में आगा क्योंकि इसमें तो तो जब अगर इसमें क्या है कि सबसे पहले हम क्या करेंगे की जो पैसेंजर डियने होता है और वहकिल डियने होता है अगर इन्हें टम्स वहाँ समझाए गए हैं तो जिनको ऐसा डियने जिसको हमें पैसेंजर डियने की तरह यूज करना है और ऐसा डियने जिसको हमें वहकिल डियने की तरह यूज करना है इनको हम इनके cell से extract करेंगे these are extracted from their cells ठीक है तो जिस भी cell से हमें passenger DNA लेना है और जिस भी cell से हमें vehicle DNA लेना है तो उन cell की हम lysis करेंगे और फिर हम ये जो DNA है passenger DNA और vehicle DNA उसको एक्स्ट्रेक्ट करेंगे अच्छा जब हम इनको extract करेंगे तो of course इसमें दूसरे cell content भी मिले होंगे तो अब दूसरा कायम क्या होगा हमारा दूसरे step में हम क्या करेंगे by ultra by ultra centrifugation ultra centrifugation की help से हम जो भी हमारा ये DNA हमें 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 मिला है extracted DNA passenger और जिसको कि हमें passenger DNA की तरह यूज करना है और दूसरे DNA को हमें वहक्यल DNA की तरह यूज करना है इनका हम ultra centrifugation करके इनको purify करेंगे और इसमें से जो unwanted cell content है उसको हटा देंगे unwanted cell content को हम उसमें से क्या करेंगे हटा देंगे ठीक है उसके बाद हम क्या करेंगे कि दोनों ही passenger DNA और जो वहक्यल DNA है इनकी हम cleaving करेंगे ठीक है इनको हम इसको हम काटेंगे with the help of restriction endonucleases enzymes तो restriction endonucleases enzyme की help से हम जो passenger DNA है और वहक्यल DNA है उसको हम उसकी हम cleaving करेंगे ठीक है तो जैसे अगर passenger DNA ये है हमने इसको काटा और इसको हमने जहां काटा तो जब हम काटेंगे तो इस तरीके से कटेंगे की जो इनके sticky ends है जिनको हम जोड़िंगे ठीक है जो इनके sticky ends होंगे passenger DNA और वहक्यल DNA के ये एक दूसरे के complementary होंगे ठीक है ये एक दूसरे के complementary होंगे तो इसी complementary sequence को पाने हम लाने के लिए restriction endonucleus enzyme का यूज करेंगे क्यूकि मैं पता है कि यहां पर यह सेकोंगे अगर यह सेकोंगे पैसेंजर DNA में है तो इसका complementary sequence यहां पर वहक्यल DNA में है तो पैसेंजर DNA को हम उस साइड से पर काटेंगे और वहेकल देने को मुस्ताइक पर काटेंगे कि इनके complementary sticky ends बने उसके बाद हम ligase enzyme की मदद से हम इन दोनो sticky ends को जोड़ देंगे तो जब हमने दो अलग-अलग DNA को यहाँ पर जोड़ा है एक passenger था एक वहेकल था तो अब जब ligase enzyme की help से हम इनको जोड़ेंगे तो हमारा जो नया DNA है वो क्या है recombinant DNA ठीक है क्योंकि दो अलग-अलग type के combination से यह बना है तो हमारा recombinant DNA हमको मिल गया उसके बाद क्या है इस recombinant DNA को हम host cell के अंदर जैसे की E को लाई है उसके अंदर हम इसको डाल देंगे ठीक है अब इसमें सबसे important चीज़ यह है कि आप एक ऐसा host cell लेंगे जिसमें की plasmid नहीं होना चाहिए without plasmid इस चीज़ का ध्यान रखना है ठीक है जो host cell होगा उसमें plasmid नहीं होना चाहिए अब host cell के अंदर ही कैसे जाएगा host cell के अंदर ऐसे जाएगा कि आप जो host cell है से आप उसका treatment करिए इन दोनों ही दोनों मैंसे जो भी आप यूज करेंगे इनकी वज़े से temporary या transient पोर्स बन जाएंगे हमारे host cell की cell wall में ठीक है और जिसके की वज़े से जो हमारा आपको करना क्या है कि कुछ नहीं करना है इस रिकॉंबिन डियाने को आपको जिस जो आपका host cell का चले वहां डाल दीजिए और वहां डाल दीजिए और फिर host cell को आपने इन दोनों से जब इसमाप आप temporary pores create कर देंगे तो रिकॉंबिन डिये ने आपके अंदर चले गया जब वह चला जाएगा तो क्या होगा तो जैसे जैसे वह सब्सक्राइब और वह host cell का bacteria है तो जैसे जैसे वह बैक्टिर रेप्लिकेट करेगा वैसे वैसे रिकॉंबिन डिये ने का भी आपको मल्टिपल कॉपी मिलती रहेंगी तो इस तरीके से आपको जो डिजायर्ड रिकॉंबिन डिये ने है आपको उसकी बहुत सारी कॉपी मिल जाएगी और अगर आप उनको एक्स्ट्रेक्ट कर लीजिए तो यही था टेक्नीक ओ रिकॉंबिनेंट डिये ने तो अगर यह समझ मैं होगा तो प्लीज इस लेक्चर को लाइक शेर और सब्सक्राइब करिए का थेंक यू